नमस्कार मेरे प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का स्वागत है Competition Community में। और आप सभी विद्यार्थी के लिए जो कि तैयारी करना चाहते हैं छत्तीसगढ़ प्रारंभिक परीक्षा की, उनके लिए खुशखबरी। जी हां, आप सभी को पता होगा कि Competition Community हर वर्ष प्रीलिम Test Series जो है वो लेकर आती है। तो इस वर्ष भी प्रीलिम्स Test Series आप सभी के लिए लॉन्च करी जा रही है। बहुत जल्द इसके बारे में सारी की सारी जानकारी अभी मैं इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को देने वाला हूं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि COCO की शुरुआत ही हमारे Test Series से हुई थी। बहुत सारे हमारे चयनित विद्यार्थी हैं जिन्होंने इसका फायदा उठाया है और आने वाले समय में आप सभी विद्यार्थीगण जो हैं इसका फायदा जरूर उठा पाएंगे। आप सभी का बहुत दिनों से डिमांड था, बहुत बेसब्री से इंतजार था कि सर Competition Community की जो Test Series है वो लेकर आई जाए, तो आप सभी के लिए यह Test Series जो है वो लॉन्च की गई है। इसके बारे में जो डिटेलिंग है मैं आइए यहाँ पर आप सभी से डिस्कस करता हूँ, चर्चा यहाँ पर मैं करता हूँ। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि नंबर ऑफ जो टेस्ट है हमारे पास कितने होने वाले हैं, इसको प्लीज जो मेन पॉइंट है आप उसको नोट डाउन जरूर करते चलिएगा, है ना। तो हमारे पास टोटल जो टेस्ट की जो संख्या है वो होगी दोस्तों इक्यावन होगी, याद रखिएगा। टोटल नंबर ऑफ जो टेस्ट है वो कितना होना है हमारे पास इक्यावन होना है। इनके शुल्क क्या होंगे ये भी मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि यही दोनों चीजें इंपॉर्टेंट होती है कि सर आप कितना दे रहे हैं और कितने में दे रहे हैं, है ना। ये सबसे बड़ा सवाल होता है विद्यार्थियों का। तो हम आपको बता रहे हैं मेरे दोस्तों कि हम जो है टोटल नंबर ऑफ जो टेस्ट आपको दे रहे हैं इक्यावन दे रहे हैं। इसके हमारे पास जो मोड रहेंगे वो दो प्रकार के मोड होने हैं, है ना। मोड मतलब आप किस किस माध्यम में आप देख सकते हैं। तो एक होगा आपका ऑनलाइन होगा और एक जो रहेगा तुम्हारा ऑफलाइन, यानी कि आप हमारे संस्था पर आकर ये टेस्ट दे सकते हैं। देखिए कोशिश करिएगा कि जितने भी विद्यार्थी हैं वो संस्था पर आकर टेस्ट जरूर दीजिए। आप बोलोगे सर संस्था पे आके देने पे तो महंगा लगेगा। जी हाँ बिल्कुल, यदि आप ऑनलाइन देना चाहते हैं दोस्तों तो मैं आपको बता दूं ऑनलाइन का जो शुल्क है one triple nine plus eighteen percent का जीएसटी होगा। और ऑफलाइन जो रहेगा इसकी जो शुल्क रखी गई है टू फोर डबल नाइन और प्लस एटीन परसेंट जीएसटी, मतलब मोटा मोटी आप मान के चलो लगभग तीन हजार के आसपास समथिंग ये जाता है। और अगर मैं इसको बाइफरगेट करूं ये मैक्सिमम अमाउंट होगा हमारा टू फोर डबल नाइन यानी कि दो हजार चार सौ निन्यानवे प्लस अठारह परसेंट आप जीएसटी लगाइएगा, लगभग लगभग तीन से थोड़ा कम रहता है, अबाउट थ्री थाउजेंड के आसपास जाता है। तो यदि आप यहां पर देखेंगे तो एक टेस्ट का मुश्किल से आपको साठ रुपए से भी कम पड़ने वाला है। बोले सर इसमें कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे और कैसे इसको सॉल्व किए जाएंगे? तो यार हर टेस्ट में आपको नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो देखने को मिलेंगे वो कितने मिलेंगे, सभी टेस्ट में सौ प्रश्न होंगे, याद रखिएगा। नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने होने हैं, हंड्रेड होने हैं। साथ ही साथ सभी इन टेस्ट के लिए मतलब प्रत्येक टेस्ट जो रहेगा वो कितने घंटे का होगा, दो घंटे का होगा, टू आवर्स का। नोट करते चलिएगा, मैंने क्या बताया, नंबर ऑफ टेस्ट हमारा इक्यावन होना है। प्रत्येक जो टेस्ट है वो सौ क्वेश्चंस के होंगे, यानी कि हंड्रेड क्वेश्चंस रहेगा उसमें। और जैसा आयोग का पैटर्न होता है बस उसी पैटर्न में हम यहां पर आपको टेस्ट लेने वाले हैं।
नंबर ऑफ क्वेश्चन मैंने बताई कर दी, मैंने आपको यह भी बता दिया कि यह जो टेस्ट है वो दो घंटे का होगा। मैं आपको यह भी बता दूं कि प्रश्न का जो स्तर होगा, बदलते पैटर्न का जो अभी अगर आपने देखा होगा पिछले दो वर्षों से जो पैटर्न अभी हमारा चेंज हो रहा है, है ना, जिस प्रकार से अभी पैटर्न जो बदल रहे हैं उसके अकॉर्डिंग और कूट वाले प्रश्न जो है यहाँ पर शामिल किए जाएंगे। आप सभी के लिए हम बता दें कि बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी रहते हैं जो बिल्कुल सुपरफिशियल लेवल पर, बिल्कुल सतही स्तर पर तैयारी करते हैं और फिर लगता है कि अरे यार पेपर में क्या दिया करके, तो ऐसा नहीं रहेगा। अच्छा, दूसरा ऐसा भी नहीं है कि जानबूझ के इतने कठिन प्रश्न डाल दिए कि वो आपसे बन ही नहीं रहा है। मतलब ये नहीं होगा कि स्टूडेंट्स अरे यार ये क्या क्वेश्चन आ गया, कहाँ से आ गया, ऐसा नहीं होगा। आपको यहाँ पर जो प्रश्न दिया जाएगा वो बिल्कुल संतुलित बैलेंस करके रखा जाएगा, बिल्कुल बैलेंस दिया जाएगा। मतलब कुछ ऐसे प्रश्न होंगे जिसको विद्यार्थी आसानी से बना सकते हैं, कुछ ऐसे प्रश्न होंगे जिसको थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे, थोड़ा सा वहां पर आप अपना जो एनालिटिकल पावर रहते हैं वो लगाएंगे, आप कुछ ऑप्शंस को एलिमिनेट करेंगे, कुछ ऐसे प्रश्न होंगे जो थोड़े से कठिन स्तर के होंगे। तो इस प्रकार से सभी प्रकार के प्रश्नों का सम्मिश्रण यहां पर आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो मैंने आप लोगों को दो चीजें बताई कि टोटल नंबर ऑफ टेस्ट कितने होंगे और इसका जो शुल्क है वो क्या-क्या होना है। Online Mode का मैंने बता दिया एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे प्लस जीएसटी होगा। मतलब आप अपने Mobile Application पर COCO का ऐप जो है डाउनलोड करेंगे और जैसे ही आप पेमेंट करेंगे उसके बाद आप उसके लिए एक्सेस हो जाएंगे। मतलब वो आपको टोटल इक्यावन जो टेस्ट है वो आपको मिल जाएगा। बड़ा सवाल ये है सर, क्या इन इक्यावन टेस्ट एक ही महीने में करा दोगे क्या? जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। अभी मैं पूरा डिटेल बताऊंगा कौन कौन सा टेस्ट कब कब होना है। आइए दूसरे पहलू पर हम चर्चा करते हैं कि Online Mode की तो बातें यहां पर हो गई कि ऑनलाइन जो मोड है वो आप मस्त से घर में बैठ के बढ़िया सा अपना देंगे। समय आपको यहां पर बता दूं क्योंकि समय भी काफी इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे पूछते हैं सर समय क्या होगा, तो आपकी जानकारी के लिए बता दीजिए। देखिए ऑनलाइन टेस्ट जो रहता है सुबह दस बजे से रात के दस बजे तक आप कभी भी दे सकते हैं। ध्यान से समझिएगा, पहले ऑनलाइन की मैं बातें कर लेता हूं। ऑनलाइन टेस्ट का जो टाइमिंग होगा, जिस दिन टेस्ट होगा वहां पर मॉर्निंग टेन ए एम से आप रात के दस बजे तक, टेन पी एम तक, ठीक है ना, यानी कि इन बारह घंटों के दौरान कभी भी दे सकते हैं। ये ऑनलाइन वाले विद्यार्थियों के लिए। ऑफलाइन वाले विद्यार्थियों के लिए क्या है कि बेटा आपको दो पाली में परीक्षाएं प्रायोजित करी जाएंगी, एक पाली और एक सेकंड पाली। ये ऑफलाइन का है। ऑफलाइन वाले बच्चे सुबह दस से बारह बजे आएंगे, सुबह दस से बारह बजे, और सेकंड जो पाली रहेगी वो दोपहर एक से आपका तीन बजे तक रहेगा। कितने से कितना? दोपहर एक से आपका तीन बजे तक। इसको नोट डाउन जरूर करिएगा, है ना। जो बच्चे ऑनलाइन देना चाहते हैं उसके लिए सुबह दस से रात के दस के बीच कभी भी उन दो घंटों में देंगे। एक बार यदि आपका टेस्ट शुरू होता है तो सीधे दो घंटे बाद खत्म होगा, बीच में आप स्किप उसको नहीं कर सकते। ऑफलाइन वाले जो विद्यार्थी हैं सुबह दस बजे आइए, दस से बारह आपका टेस्ट होगा पहले पाली वालों को। कुछ बच्चे ऐसे हो सकते हैं नहीं सर सुबह हम नहीं आ पाएंगे, तो सेकंड पाली में जो आएंगे उनका रहेगा एक से तीन बजे तक। सर ऑफलाइन के लिए कहां पर आना है तो एड्रेस आपको बता दूं, यदि आप बिलासपुर में निवास रहते हैं, यदि बिलासपुर के विद्यार्थी हैं तो हमारे आपके दो सेंटर्स यहां पर आपको देखने को मिलेंगे। सेंटर नंबर जो वन होगा यहां पर आपको मिलेगा मंगला चौक पे, मंगला चौक, Competition Community आप किसी को भी पूछिएगा। और एक दूसरा मिलेगा आपको गांधी चौक पे। मंगला चौक पे जो है तुम्हारा महावीर होटल के पास, ठीक है, महावीर पैराडाइज करके मिलेगा। और ये गांधी चौक में मिलेगा साउथ कैफे। अधिक जानकारी के लिए आप जो है हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो नंबर दिया गया है इसको हम कमेंट में भी पिन करवा देंगे, तो उन नंबरों पर आप संपर्क करिएगा, कांटेक्ट करिएगा, तो आपको जो है लोकेशंस और अन्य जो जानकारियां रहेंगी किसी भी प्रकार की वो आपको यहाँ पर दे दी जाएंगी। ठीक है दोस्तों, तो ये तो लोकेशंस की यहाँ पर बातें हो गई। आइए वापस आते हैं। तो मैंने यहाँ पर बताया कि नंबर ऑफ जो पेपर्स होंगे हमारे कितने होने वाले, 51 होने वाले। दूसरे मैंने यहाँ पर यह भी बता दिया कि भाई हमारा जो समय होगा वो सुबह ऑफलाइन के लिए, सॉरी ऑफलाइन के लिए जो है 10 से 12 हो जाएगा, उसके बाद हो जाएगा तुम्हारा 1 से 3। ऑनलाइन वाले बच्चों के लिए मैंने बता दिया सुबह 10 से लेकर रात के 10 बजे तक कर सकते हैं, लेकिन एक बार यदि टेस्ट शुरू हुआ तो वो कंटिन्यू टेस्ट देंगे, स्किप बीच में नहीं कर सकते। अच्छा, नंबर ऑफ प्रश्न कितने होंगे, हर एक टेस्ट में आपको नंबर ऑफ क्वेश्चंस देखने को मिलेगा 100, याद रखिएगा। प्रत्येक टेस्ट में, मतलब टेस्ट 1 से लेकर टेस्ट 51 तक, ऐसा नहीं है कि शुरुआत में कम क्वेश्चन ना, पूरे टेस्ट में आपको 100 क्वेश्चन जो है वो देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ यह भी बता दूं कि जो बच्चे ऑनलाइन पेपर दे रहे हैं तो वो जो है दोबारा दे सकते हैं, बिल्कुल ऐसा नहीं कि नहीं दे सकते, दोबारा भी दे सकते हैं, लेकिन कब, जब रिजल्ट घोषित हो जाएगा। कई बार ऐसा रहता है ना कि अरे सर मुझे वाला क्वेश्चन फिर से मुझे देखना था, क्या मैं सच में बना पाता हूं कि नहीं, मुझे अपने स्टूडेंट्स सॉरी मुझे अपने भाई बहन या किसी और दिलवाना था उसी में, तो आप क्या कर सकते हैं, दोबारा उसको दे सकते हैं, लेकिन कब, जब एक बार टेस्ट का रिजल्ट घोषित हो जाएगा। टेस्ट का रिजल्ट कब घोषित होगा? टेस्ट का जो रिजल्ट घोषित होना है वो आपका 48 घंटों के पश्चात जो है घोषित होगा, याद रखना, मतलब टेस्ट होने के 2 दिन बाद। तो जिस दिन टेस्ट हो रहा है, जैसे मान लेते हैं कि आज है 27 तारीख, तो 27 के बाद 28 और 29 के बाद जो आपका टेस्ट रिजल्ट आएगा उसके बाद आप फिर से उसको Online Mode में आप वापस से दे सकते हो, आप चाहो जितने बार उसको दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। जब एक बार रैंकिंग बन जाएगी कि सभी बच्चों ने जितनों ने अटेंड कर लिया, उसके बाद एक रैंकिंग बनेगी, उस रैंकिंग के बाद जो है आप टेस्ट दे सकते हैं। रैंकिंग से आपको बता दूं कि यहां पर क्या होता है ना कि पूरे राज्य के विद्यार्थी यहां पर शामिल होते हैं। जब पूरे राज्य के विद्यार्थी शामिल होते हैं तो उसमें आप अपना आकलन कर सकते हो कि आपकी तैयारी औरों की तुलना में कितनी होती है। एक्चुअली क्या होता है ना कि हम कितना पढ़ रहे हैं ये मैटर नहीं करता, मैटर ये करता है कि हमारे आसपास वाले लोग कितना पढ़ रहे हैं। क्योंकि आप खुद समझिए, मान लेते हैं एक ऐसा रेस आप दौड़ रहे हो जहां पर पूरे के पूरे अंधे हैं, अब पूरे के पूरे अंधे, और यदि आप थोड़े से अगर आपकी आंख दिख रही, मतलब बोलते हैं ना जिसको अंधों में काना राजा, अगर आपका थोड़ा भी एक आंख खुला है तो डेफिनेटली आप वो रेस जीत पाएंगे। लेकिन अगर मैं मान के चलूं कि जहां पर सभी के सभी लोगों की आंखें अच्छी हैं और आप जो है भाई आप थोड़े से काने टाइप के, मतलब आप कहीं ना कहीं वहां पर क्या हो जाएंगे, पीछे हो जाएंगे। तो आपको वो आपका जो कमी है, आपकी जो यहाँ पर कुछ कमियां जो आपको जो नजर आएंगी, कुछ आपके निगेटिव जो चीजें जो रहेंगी, उसको आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, रेक्टिफाई कर सकते हो। टेस्ट के माध्यम से जो कुछ त्रुटियां होंगी, जो कुछ गलतियां होंगी, जहां पर आप फंसते हैं, जहां पर आपको समस्याएं आती हैं, आप उन समस्याओं से निजात पाएंगे। कब? जब ये Test Series को आप ज्वाइन करेंगे। क्योंकि इक्यावन टेस्ट मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ज्यादा होता है। आप इक्यावन में से आप मल्टीप्लाई कर लीजिए, इक्यावन मल्टीप्लाई आप हंड्रेड कर लीजिए, आप देखिए कितने नंबर आप क्वेश्चंस आपके पास यहां पर देखने को मिलते हैं, है ना। तो यार लगभग लगभग आपके पास पांच हजार के आसपास जो है प्रश्नों का संग्रह यहां पर हो जाता है।
मोर देन 5000 क्वेश्चंस यदि आप यहां पर ले पा रहे हैं, इसका मतलब आपकी तैयारी बहुत अच्छी खासी हो जाती है। अब आप बोलेंगे सर अगर यहां से प्रश्न आ रहे हैं नहीं आ रहे, इसकी हम आ, मतलब बातें कैसे करेंगे, अगर आया तो ठीक है, नहीं आया तो यार आप ये समझिए कि बहुत सारे ऐसे कुछ टॉपिक्स होते हैं जिसको यदि आपने पढ़ लिया है, क्योंकि अगर 100 क्वेश्चंस वहां पर आए हैं तो आप डेफिनेटली उन 100 टॉपिक्स को जाके फिर से रिवाइज करोगे, एक बार पलटोगे जरूर। और अगर उस क्वेश्चन मतलब वो क्वेश्चन डायरेक्टली नहीं आए तो उस क्वेश्चन से संबंधित चीजें डेफिनेटली आपसे पूछी जाएंगी। आप ये मान के चलिए, जैसे अगर मैं ज्योग्राफी पढ़ाता हूं, मैंने हिमालय से संबंधित इतने सारे तथ्य, इतने सारे फैक्ट्स आपके पूरे क्वेश्चन के दौरान दे दिए। इन पांच हजार क्वेश्चन में मैंने मान के चलिए कि कम से कम 20 से 25 कहीं ना कहीं, जैसे आपका टेस्ट पेपर वन में आ गया, टेस्ट पेपर नंबर फाइव में आ गया, पेपर नंबर 25 में आ गया, तो कहीं ना कहीं अगर आपने 20 से 25 सॉल्व कर लिए हैं तो आप मान के चलो कि उसी के आसपास, उसी से मिलता जुलता कोई ना कोई चीज आपसे आएगा। मतलब ये इक्यावन जो टेस्ट होना है आपके लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल साबित होने वाला है। ठीक है, चलिए आइए कुछ और चीजें यहां पर बता देता हूं। कई बार होता यह है कि विद्यार्थी जो रहते हैं उनको ऐसा लगता है कि सर हमने जो टेस्ट दिया है क्या पता सर वो आ, आंसर जो लिया गया है वो सही है कि नहीं, क्योंकि हाँ आप सभी को आंसर भी यहां पर दिया जाएगा, आंसर की भी प्रोवाइड कराई जाएगी, आपकी रैंकिंग भी यहां पर बनेगी, एक्सप्लेनेशन भी मिलेगा। फिर भी कई बार जैसे होता है ना कि व्यापम आंसर लेता है, आयोग आंसर लेता है और विद्यार्थियों को डाउट रहता है, विद्यार्थियों को लगता है नहीं सही आंसर तो यही होगा। जैसे मैं बता दूं, अभी लास्ट ईयर जो क्वेश्चन आया था एक जेट स्ट्रीम से संबंधित, अब उस जेट स्ट्रीम में एक प्रश्न था जिसमें यह कहा गया था कि जेट स्ट्रीम की जो शाखाएं होती हैं वो ऐसे हिमालय और तिब्बत के पठार के प्लेटू के पैरेलल चलती हैं और उसकी जो दक्षिणी शाखा सॉरी उत्तरी शाखा जो है वो इंडिया में प्रवेश करती है। बहुत सारे लोगों ने, बहुत सारे यूट्यूबर्स ने, बहुत सारे इनफैक्ट एडुकेटर्स ने मैंने देखा कि लोग बोले कि हाँ यही सही है। उसके आधार पर बहुत सारे बच्चों ने दावा दावा पत्ती भी कर दिया कि अरे भाई कि हाँ ये तो तिब्बत के पठार के पैरेलल चलती है और इसका उत्तरी वाला जो पार्ट है वो इंडिया में प्रवेश करता है। बेटा उत्तरी पार्ट नहीं करता था, उसका कौन सा पार्ट करता था, दक्षिणी पार्ट करता था। तो कई बार ऐसा हो जाता है ना कि हम इन्फ्लुएंस में आ गए या कभी कभी हम पूरी जानकारी नहीं रहती और हमको ऐसा लगता है कि आंसर सही है। तो आप अपने डाउट के लिए वहां पर दावा आपत्ति का एक ऑप्शन रहेगा, दावा आपत्ति मतलब एक डाउट का ऑप्शन रहेगा, दावा आपत्ति इन द सेंस डाउट रहेगा, तो आप अपने डाउट वहां पर मेंशन कर सकते हो। संबंधित फैकल्टी या फिर जो हमारी टीम रहेगी वो तुरंत उसका आंसर वहां पर उसका निराकरण करेगी, जिससे आपका किसी भी प्रकार का जो डाउट रहेगा वो वहां पर सॉल्व हो जाएगा। मतलब ऐसा नहीं कि हमने टेस्ट ले लिया उसके बाद ठीक है भाई चलने दो, हमने जो आंसर ले लिया वो सही, ऐसा नहीं। आपने आपकी जो डाउट रहेंगे उसका पूरा है ना निराकरण किया जाएगा, पूरा उसका विश्लेषण किया जाएगा कि हाँ भाई यहाँ पर क्या क्या समस्याएं आ रही है। तो ये सारी की सारी चीजें जो रहेगी हमारे टेस्ट के फीचर्स के अंतर्गत शामिल है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं कि मैंने जो चीजें बताई हैं उससे आप संतुष्ट होंगे। अधिक और जानकारी यदि आपको लेनी होगी तो आप हमारे दिए गए जो यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर है आप उससे संपर्क कर सकते हैं। अच्छा, टेस्ट किस प्रकार से होगा, क्या क्या होगा, आइए एक बार मैं ब्रीफ में यहां पर आप सभी को दिखा दूं। देखिए, जैसे शुरुआत यहां पर हम करने वाले हैं तो जो टेस्ट वन होगा सेकंड ऑफ जुलाई से हम शुरुआत करें। डेट बहुत इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, डेट जो शुरू हो रहा है सेकंड ऑफ जुलाई, दो जुलाई से शुरू हो रहा है, है ना, और ये आपका फेब तक चलेगा। मतलब जब आपका प्रीलिम्स का पेपर होगा, यानी कि प्रीलिम्स की जब परीक्षा होगी तो उसके लगभग मान के चलो हफ्ते भर या दस दिन पहले समथिंग ये आपका खत्म होगा, क्योंकि प्रीलिम्स का जो पेपर है वो लगभग आपका जुलाई सॉरी फेब के आसपास जो होता है, सेकंड या थर्ड फेब जो होता है संडे उसमें होता है, तो उसके एक हफ्ते पहले या आठ दस दिन पहले समथिंग वो है वहां तक चलेगा आपका जो ये सीरीज है, ठीक है ना। तो जैसे दो जुलाई को जो पेपर होना है उसको हमने चार खंड में यहां पर बांट रखा है। इसमें इंडियन पॉलिटी, इंडियन ज्योग्राफी, ठीक है, इसके अलावा छत्तीसगढ़ के ज्योग्राफी और करंट अफेयर के क्वेश्चंस यहां पर होंगे। ये पूरी डिटेलिंग आपको यहां पर शेयर कर दी जाएगी। हमारे यदि आप टेलीग्राम में जुड़े होंगे तो सारी की सारी इंफॉर्मेशन है वो आपको दे दी जाएगी। और वैसे भी जब आप Test Series के लिए रजिस्टर करेंगे तो आने वाले टेस्ट में कौन कौन से और सब्जेक्ट्स हैं वो सारी चीजें आपको यहां पर दे दी जाएंगी। तो मैंने ब्रीफ में यहां पर बता दिया, जैसे यहाँ के तीस क्वेश्चन, इसके बीस, इसके चालीस और इसके दस, इस प्रकार से यहाँ पर सौ क्वेश्चन रहेंगे। ज्योग्राफी में भी आपको पूरा नहीं, यहाँ पर जैसे भारत की भौगोलिक अवस्थिति और भूगर्भिक संरचना, दो टॉपिक्स बस यहां पर हमने क्या किया है, इंक्लूड किया है। सिमिलरली यहां पर पॉलिटी पे कुछ टॉपिक हैं, छत्तीसगढ़ ज्योग्राफी के भी कुछ टॉपिक है और करंट अफेयर में भी जैसे फर्स्ट अप्रैल से थर्टी अप्रैल ऐसा, तो आपके सेलेक्टेड टॉपिक्स जो है यहां पर लिए जाने। ऐसे इस प्रकार से आप देखेंगे तो नंबर आप बहुत सारे आपके टॉपिक्स यहां पर दिया गया है। फिलहाल जो स्टार्टिंग जो स्टेज रहेगा वो संडे पर हम लेंगे। उसके बाद जैसे नवंबर जब आएगा हमारा, ठीक है ना, नवंबर आने के बाद से हम जो पेपर का जो ड्यूरेशन है वो थोड़ा सा फास्ट कर देंगे, मतलब जैसे कि वेंसडे है, देन संडे है, देन फिर वेंसडे, इस प्रकार से। तो इस प्रकार से continue Wednesday Sunday Wednesday Sunday आपका जो पेपर है यहाँ पर लिया जाएगा। इसमें सीसेट के भी पेपर्स यहाँ पर होंगे, साथ ही साथ आपका कंबाइंड सबसे लास्ट में फिर पूरे जीएस का एक साथ, फिर आपका सीसेट का एक साथ, इंडिविजुअल, फिर सब्जेक्ट्स के पेपर, ऐसे अलग अलग तरीकों से यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जो होगा हमारा, सो टोटल नंबर ऑफ जो पेपर होगा हमारा इक्यावन, इक्यावन जो टेस्ट यहाँ पर लिए जाएंगे। मैं फिर से आपकी जानकारी के लिए बता दूं, इस इक्यावन टेस्ट जो है, है ना, कीमतों की अगर यहां पर हम बातें करते हैं तो ऑनलाइन यदि कोई व्यक्ति हमारा खरीदना चाहता है, ऑनलाइन यदि कोई बच्चा खरीदना चाहता है तो इसकी कीमत मात्र है one triple nine plus GST है। और साथ ही साथ जो बच्चा यहां पर Offline Mode में खरीदना चाहता है तो उसके लिए है two four double nine plus GST. GST कितना परसेंट होगा हमारा, एटीन परसेंट। ये तो सरकार के खाते में जाता है भाई, आप सभी को पता होगा, यदि आप अच्छे से इकोनॉमिक्स से यदि आपने पढ़ा होगा तो आपको पता ही होगा ये जो जीएसटी का पूरा जो पूरा पोर्शन जो है वो सरकार के खाते में जाता है, ठीक है। चलिए, तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी विद्यार्थी हमारी इस मुहिम से जुड़ेंगे जरूर, क्योंकि पिछले कई वर्षों से जो लगातार जो है COCO है आपके Test Series के लिए विख्यात रहा है। CGPSC प्रीलिम्स प्रारंभिक परीक्षा जो होती है उसमें टेस्ट कितना इंपॉर्टेंस होता है आप सभी को पता है, और जितने भी विद्यार्थी जो पढ़ चुके होते हैं, जो पिछले कई वर्षों से तैयारी कर रहे होते हैं, उनके लिए Test Series एक रामबाण की तरह साबित होता है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे और अधिक जानकारी के लिए आप हमारे दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं और अधिक से अधिक इस संख्या में रजिस्टर कराइए और इस टेस्ट की, इस Test Series का आप हिस्सा जरूर बने और अपना एग्जाम जो है वो क्लियर करें। Thank you so much. जय हिंद।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO.